चलिए गाइस, वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं बहुत ही बेसिक क्वेश्चन से। What is BCA? आखिर में बीसीए होता क्या है? शॉर्ट इंट्रोडक्शन है, चलिए मैं आपके साथ शेयर करता हूं। बीसीए तीन साल का एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, यूजी का बड़ा भाई पीजी। तो अगर आप बीसीए कर लेते हैं तो आप एलिजिबल हो जाते हैं पीजी कोर्सेज के लिए। बीसीए का बड़ा भाई अगर आप जानना चाहें तो उसका नाम है mca। ठीक है बच्चा, that provide student with a foundational and advanced knowledge. आपको दो फील्ड के बारे में स्पेसिफिकली फाउंडेशन नॉलेज मतलब बिल्कुल बेसिक नॉलेज और एडवांस नॉलेज प्रोवाइड कराता है। दो फील्ड के नाम है, पहली फील्ड है आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, नाम सुना है ना आपने, आईटी प्रोफेशनल, हमें आईटी लाइन में जाना है तो आपको आईटी के बारे में समझाया जाता है और कंप्यूटर एप्लीकेशन के बारे में समझाया जाता है। थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों में, क्लियर करता हूं। देखिए, आईटी मतलब होता है कंप्यूटर जब आप ऑपरेट करते हैं ना, जितने भी उसमें हार्डवेयर इन्वॉल्व होते हैं, चाहे वो आपका सीपीयू है, माउस है, कीबोर्ड है, उसके इंटरनल जितने भी पार्ट्स हैं उन पे नजर रखनी, उनकी वर्किंग और मेंटेनेंस का ध्यान रखना या समझना कि कैसे वो वर्क करते हैं, सॉफ्टवेयर वगैरह भी इसमें इंक्लूड हो जाते हैं। जहां पर बात करें कंप्यूटर एप्लीकेशन की, कंप्यूटर के अंदर जितनी भी एप्लीकेशंस ऐप्स चलती हैं उनको मैनेज करना, उनको बनाना, उनको मेंटेन करके रखना, उनको वायरस फ्री रखना, ये सारी चीजें कंप्यूटर एप्लीकेशन का पार्ट है। डिफरेंस क्लियर हो गया बच्चा? चलिए अब आगे देखते हैं। ये सेकंड पॉइंट इंपॉर्टेंट है। बीसीए प्रोग्राम खास बात क्या है? Teaches the development of computer application including web development. देखिए बहुत सारी चीजें हैं जो आज के टाइम में बहुत ज्यादा वैल्यूएबल है, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको BCA course प्रोवाइड कराता है, जैसे कि वेब डेवलपमेंट है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है, गेम डेवलपमेंट कैसे होता है, एंड्रॉइड या फिर आईओएस एप्लीकेशन डेवलपमेंट कैसे होता है, ये सारी स्किल सिखाया जाता है। और इस स्किल की डिमांड जो है टेक ड्रिवन एरा बोला जाता है आज के टाइम को। आ, बहुत जल्दी टेक्नोलॉजी चेंज हो रही है और इस टेक्नोलॉजी में अगर आप भी घुस गए, मतलब इस प्रोफेशन में आप घुस गए तो बहुत अच्छा आप अर्न कर सकते हैं। हाईएस्ट पेइंग जो जॉब है इंडिया में, उनमें टॉप थ्री में टेक जॉब्स का ही नंबर आता है। सो uh, अगर आप इस फील्ड में इंटरेस्टेड हैं तो इससे बेटर कोर्स इंडिया में आपको नहीं मिल पाएगा, provided you have done through a good college. ठीक है बच्चा, बीसीए ग्रेजुएट अप्रोक्सीमेटली एक्सपेक्ट कर सकता है चार से पांच lakh as a fresher, as a fresher, और रेलेवेंट नियर अबाउट दो से चार साल के एक्सपीरियंस के बाद पांच से आठ लाख पर एनम तक वो इजीली इजीली कमा सकता है। ये फील्ड देखिए, ये फील्ड ना बहुत ही नॉलेज ड्रिवन फील्ड है। जितना खुद को अपडेट रखेंगे, और अपडेट रखने के लिए कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट, कोई आपको कोई यूनिवर्सिटी ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है, एवरीथिंग इज ऑनलाइन। कोर्सेज करिए, खुद को अपडेट रखिए, कॉन्फ्रेंसेज में जाइए, या फिर नॉलेज अपनी कहीं ना कहीं बुक्स के थ्रू, कोर्सेज के थ्रू अपग्रेड करते रहिए। नॉलेज ड्रिवन इकोनॉमी है, जितना अपडेटेड रहेंगे उतना ज्यादा आप अर्न कर पाएंगे, अपनी पहचान बना पाएंगे टेक एरा में। हो पा रहा है बच्चों क्लियर? अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्या रहती है, कौन बच्चे एलिजिबल हैं। बहुत ही सिंपल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ज्यादातर कॉलेजेस का। टेन प्लस टू होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से, any stream from a recognised board, CBSE, ICSE, IB, state board, all are eligible, सारे बच्चे एलिजिबल हैं। परसेंटेज 50-55 नियर अबाउट है तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो एक बहुत ही बेसिक क्राइटेरिया है आपका एडमिशन का। अच्छा, एक चीज मैं क्लियर कर दूं, बहुत सारे कॉलेजेस मैथमेटिक्स के ऊपर एक डाउटफुल वाली सिचुएशन रहती है। कई कॉलेजेस बोलते हैं कि आपके पास commerce with math, arts with math या फिर साइंस विद मैथ होनी चाहिए। चाहिए क्या होता है? चाहिए जब आपको एडमिशन मिलता है, नहीं तो नहीं मिलेगा। लेकिन आज के टाइम में ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया काफी हद तक चेंज हो चुका है। विदाउट मैथ वाले भी अब, अब बीसीए कर सकते हैं। तो एक बार जिस कॉलेज में भी आप एडमिशन लेने जा रहे हैं, जो भी आपका ड्रीम कॉलेज है, उसका एक बार एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जरूर जरूर चेक करेंगे। ठीक है बच्चा, एडमिशन प्रोसेस डिफरेंट कॉलेजेस का अलग रहता है, फिर भी एक आइडिया बता देता हूं। ज्यादातर कॉलेजेस आज के टाइम पे एंट्रेंस ले रहे हैं, लेकिन कुछ कॉलेजेस अभी भी टेन प्लस टू की परसेंटेज के बेसिस पर एडमिशन दे देंगे। कुछ ऐसे कॉलेजेस जो टेन प्लस टू के परसेंटेज के बेसिस पर एडमिशन देते हैं, उनमें क्या रहता है, जितनी ज्यादा आपकी ट्वेल्थ में परसेंटेज होगी, मान के चलिए 90 95, जितनी ज्यादा होगी परसेंटेज उतने ज्यादा प्रोबेबिलिटी आपके वहां पर एडमिशन मिलने की हो जाती है। सिंपल। दूसरा तरीका है जो कि बहुत सारे अच्छे इंस्टीट्यूट अडॉप्ट कर रहे हैं, वो है एंट्रेंस। चाहे वो सी यू ई टी हो, इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी दिल्ली का आई पी यू सेट हो, सिम्बोसिस का सेट हो, आईमा यूगेट जैसे नेशनल लेवल एंट्रेंस भी है। तो आपको मल्टीपल एंट्रेंस टारगेट करने हैं, कॉलेज का स्पेसिफिक हो या फिर आईमा यूगेट जैसे नेशनल लेवल या फिर सी यू ई टी जैसे नेशनल लेवल एंट्रेंस हो, सब टारगेट करने हैं। किसी एक के पीछे ब्लाइंडली ट्रस्ट मत करिएगा, हो सकता है वहां पर आपका ना हो, इसलिए मल्टीपल एंट्रेंस को टारगेट कर कर आपको तैयारी अपनी करनी है। मिनिमम बच्चा तीन मंथ की प्रिपरेशन रिक्वायर्ड होगी। इंग्लिश, रीजनिंग, मैथमेटिक्स और जीके, ये बेसिक सेक्शन आते हैं आपके आ, किसी भी एंट्रेंस में, तो उसकी आपको डेडिकेटेड तैयारी करनी पड़ती है। पढ़ाया क्या जाता है? ऑपरेटिंग सिस्टम, एडवांस मैथमेटिक्स, जी हाँ मैथमेटिक्स बीसीए का पार्ट है। C language, English communication, database management system, open source technology, web designing, software engineering क्या है, एआई क्या है, इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी क्या है, Java programming, Python language, e commerce.
बहुत सारे कॉलेजेस बीसीए में भी स्पेशलाइजेशन ऑफर करते हैं बच्चा, ठीक है ना। बहुत सारे कॉलेजेस बीसीए में भी बीबीए बीकॉम की तरह स्पेशलाइजेशन ऑफर करते हैं। तो वहां पर हो सकता है लैंग्वेजेस में आप स्पेशलाइजेशन कर सकते हैं, किसी भी एक लैंग्वेज में, एआई में कर सकते हैं, मशीन लर्निंग में कर सकते हैं, डाटा साइंस में कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस का डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरिया रहता है। एक और चीज मैं क्लियर करता चलूं, बीसीए में सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशन ज्यादा होते हैं बच्चा, seven to eight near about her same में सब्जेक्ट मिलेंगे। तो बताने का रीजन क्या है? बताने का रीजन ये है, BCA is not a easy course. अगर आप ऐसे बच्चे हैं जो वीक हैं पढ़ाई में और कॉलेज में कॉलेज की तरह ही रहना चाहते हैं, पढ़ना नहीं चाहते, घर आकर दो घंटे भी अगर आप नहीं दे पाएंगे तो BCA I am sorry to say आपके लिए नहीं है, क्योंकि यहां पर डेडिकेटेड होकर पढ़ना पड़ेगा। If you are comparing BCA with any other professional courses, ये थोड़ा हार्ड पड़ेगा। ये बीटेक के लेवल का है, तो ये बीबीए ये नॉर्मल लेवल का नहीं है। बीसीए टफ पड़ता है, सेवन टू एट सब्जेक्ट होते हैं, डाइवर्स डाइवर्स फील्ड के होते हैं, फिफ्टी परसेंट प्रैक्टिकल है, फिफ्टी परसेंट थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है। क्लियर हो पा रहा है बच्चा? तो डरा नहीं रहा हूं, मैं चाहता हूं पहले से ही आप तैयार रहें ताकि आप अपने डिसीजन को रिग्रेट ना करें फ्यूचर में। एज सिंपल एज दैट। चलिए बीसीए के टॉप कॉलेजेस देखिए, आपके लिए लिस्ट तैयार करी है मैंने। प्रेसिडेंसी कॉलेज बैंगलोर, क्राइस्ट, सबकी है ना ऑफिशियल वेबसाइट है, जाइए वहां से क्रॉस चेक करिए। क्रॉस चेक तो क्या, सबकी वेबसाइट है, वहां पर जाइए, सिलेबस देखिए, फीस देखिए, लोकेशन देखिए, सेंटर देखिए। आप किसी भी सेंटर में जाकर विजिट कर सकते हैं। ऑनलाइन जितनी भी इंफॉर्मेशन लेनी हो आप उनकी वेबसाइट के थ्रू, फोन नंबर, व्हाट्सएप के थ्रू ले सकते हैं। सिम्बायोसिस पुणे, वेलोर इंस्टीट्यूट हमारा VIT, institute of business studies and research Navi Mumbai, Xavier institute of computer application Ahmedabad, DAV college Chandigarh, IMS Noida, Chandigarh university, Vivekananda VIPS New Delhi, LPU Jalandhar, Manipal university Jaipur, Graphic Era Dehradun, Galgotias Greater Noida, Sharda university Greater Noida, ITM university Gwalior, Bennett हमारी ग्रेटर नोएडा। ठीक है बच्चा, इसमें majority of the universities private दिखेंगे आपको, क्योंकि देखिए प्रोफेशनल कोर्सेज बहुत सारे गवर्नमेंट कॉलेजेस नहीं प्रोवाइड कराते हैं। तो मेजोरिटी ऑफ द कॉलेजेस, अगर यहाँ पर 15 कॉलेजेस मैंने डिस्कस करे हैं तो नियर अबाउट 11 टू 12 कॉलेजेस यहाँ पर आपको सारे प्राइवेट ही दिख रहे होंगे। ठीक है, तो प्राइवेट कॉलेजेस अच्छे हैं, ऐसा कुछ नहीं है यार प्राइवेट कॉलेजेस प्लेसमेंट वगैरह नहीं प्रोवाइड कराते, ना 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 ना, ऐसा मत सोचिएगा। प्रोफेशनल कोर्सेज में जितने भी अच्छे प्लेसमेंट, मतलब हाईएस्ट प्लेसमेंट ऑफर करने वाले कॉलेजेस में आपको प्राइवेट कॉलेजेस ही मिलते हैं। फीस ज्यादा है, ऑब्वियस चीज है, फीस ज्यादा है, नियर अबाउट फोर टू सेवन लाख तीनों साल की आपकी फीस स्ट्रक्चर रहेगा बीसीए का। इसलिए भी इतनी फीस चार्ज करते हैं प्राइवेट कॉलेजेस क्योंकि वो प्लेसमेंट में आपकी हेल्प करते हैं, आपका इंटरव्यूज लगाते हैं, वहाँ कंपनीज आती है, आप कंपनीज कैंपस रिक्रूटमेंट में बैठते हैं और आपकी जॉब लग जाती है मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट की, अगर वो आप अच्छे कॉलेजेस से करते हैं तो। ठीक है बच्चा, प्रोफाइल की बात करेंगे। देखिए बच्चा, यहाँ पर software engineer, web analyst, software developer, web developer, system analyst, backend developer, ये सारी आईटी और सीएस से रिलेटेड स्पेशलाइजेशन है। जो प्रोफाइल आपको बीटेक इन कंप्यूटर साइंस के बाद मिल सकती है वही प्रोफाइल आपको बीसीए के बाद भी मिल सकती है। Network engineer, front end, software architect, hardware engineer, customer support technician. Salary के जैसे मैंने बात करी, आप आराम से six to ten lakh per annum after two plus year of experience कमा सकते हैं। अगर अच्छी कंपनी आपने ज्वाइन करी, अच्छी प्रोफाइल, अच्छी लोकेशन में अगर आप वर्क कर रहे हैं तो इजीली बहुत अच्छा आप अर्न कर सकते हैं, राइट बच्चा। तो देखिए समअप करते हैं वीडियो को। बीसीए एक बहुत ही अच्छा कोर्स है, प्रोवाइडेड आप पढ़ने वाले बच्चे हों, कंप्यूटर से रिलेटेड आईटी लाइन में आपको पैशनेट हो, अपना कैरियर आपको उस लाइन में बनाना हो, BCA is a brilliant brilliant course for you. BCA के बाद आप दो साल का mca कर सकते हैं अगर आपको और स्पेशलाइज्ड लाइन में अपना आईटी लाइन में अपना कैरियर बनाना है, या फिर मैनेजमेंट लाइन में भी शिफ्ट हो सकते हैं, आप एमबीए भी कर सकते हैं। और कुछ आपके क्वेश्चंस वगैरह हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं। Telegram ग्रुप, जी हाँ, मेरा एक प्राइवेट Telegram ग्रुप है जहां पर हम बहुत कुछ डिस्कस करते हैं, बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करता हूं डेली बेसिस पर। प्लीज पार्ट बनना मत भूलिए हमारे Telegram ग्रुप का, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। सबसे ज्यादा एक्टिव रिसेंटली मैं Telegram ग्रुप में ही रहता हूं। सो उम्मीद कर रहा हूं वीडियो पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो भी बताइएगा किस टॉपिक के ऊपर बनाऊं ताकि मैं आपके अकॉर्डिंग वीडियोस बना सकूं। उम्मीद कर रहा हूं मेरा समझाने का तरीका, बोलने का तरीका, पढ़ाने का तरीका आपके पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियोस फ्यूचर में भी आते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो लाइक कर सकते हैं अगर अच्छा लगा तो, और फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं इफ इन केस आपको वीडियो पसंद आया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, good bye बच्चा। आ, ऐसे ही पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.